Hey guys welcome back to my YouTube channel. तो आज हम Dragon God सीरीज को फिर से कंटिन्यू करने जा रहे हैं। तो जैसे कि हमने प्रीवियस एपिसोड में देखा था, टांग वुलिन अपनी टाइम रिवर्सल टेक्निक को यूज़ करता है, जो कि मतलब सिर्फ टांग वुलिन की होती है स्पेशल टेक्निक, जिसकी वजह से जॉनी बच जाता है। तो एपिसोड नंबर 149 की स्टार्टिंग होती है। वुलिन बोल रहा होता है हाँ धीरे धीरे एनर्जी को इकट्ठा करो, थंडर है उसे अपने हाथ में इकट्ठा करो। टांग वुलिन ने ऐसे एक बॉल क्रिएट कर रहा होता है एनर्जी की, पहले येलो होती है फिर वो वाइट होने पड़ती है और रोटेट कर रही होती है काफी फास्ट तरीके से। पहले रासेनगन ही सीख रहा है। वुलिन बोलता है अब वो जो एनर्जी बॉल होता है वो कुछ ज़्यादा बड़ा हो जाता है और वो आगे की तरफ वुलिन की तरफ फेंक देता है। वो जो बॉल होता है वो वुलिन से टकराता है और एक बहुत बड़ी एक्सप्लोजन होती है। जॉनी बोलता है मतलब सोच रहा होता है ये कंप्लीट हो गया है, वुलिन को कुछ भी नहीं हुआ होता। जॉनी ऐसे नीचे बैठ जाता है और बोलता है कि बहुत अजीब सी फीलिंग है, मैं पूरी तरह से थक गया हूँ। वुलिन बोलता है कि ज़रा बुरा नहीं है, तुम्हारी मदर भी इतनी ज़्यादा पावर को यूज़ नहीं कर सकती थी और ना ही मैं, ये तुम्हारी खुद की पावर है, अच्छे तरीके से कंट्रोल करना सीखना इसे, ये तुम्हारा one of the most powerful attack होगा फ्यूचर में, तुम इसे नाम दे सकते हो। जॉनी बोलते हैं निर्वाणा डिवाइन थंडर। वुलिन बोलते ठीक है चलो इसे ही बोलना। हाँ और तुम्हारा जो एलिमेंटल स्टॉर्म है वो टेन परसेंट से इंक्रीज हो गया होगा। जॉनी बोलता है ऐसे तो मैं और ज़्यादा थक जाऊंगा, चलो कर ही लेते हैं। अपने फादर के सामने वो ज़रा भी वीकनेस नहीं दिखाना चाहता था, वो ऐसा नहीं चाहता था कि उसके फादर मतलब उसे एक तरीके से भी मतलब नीचे दिखाएं। लानजानी ने ज़रा नहीं पूछा था कि उसे बार बार क्यों निर्वाणा डिवाइन थंडर को प्रैक्टिस करना पड़ रहा है जो कि इतना ज़्यादा पेनफुल है। और इसी प्रोसेस में बार बार निर्वाणा डिवाइन थंडर को यूज़ करते हुए वो फैमिलियर हो गया इससे और उसकी जो स्ट्रेंथ थी वो भी काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो गई थी। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ ये कि वो ये चीज़ फील कर पा रहा था कि उसकी पूरी बॉडी चेंज कर रही है। उसे ऐसी फीलिंग आ रही होती है कि मतलब वो एक तरीके से रिबॉर्न हो रहा है। हर एक रिलीज के बाद लानजानी कुछ ना कुछ चेंजेस फील कर ही पा रहा होता है अपनी बॉडी में। जो चेंजेस थे वो सॉलिड होते जा रहे थे एक तरीके से, और जो फ्यूजन थी ब्लड लाइन और साउल पावर के बीच में वो और ज़्यादा अच्छी होती जा रही थी। जो ब्लड लाइन थी गोल्डन dragon किंग और सिल्वर dragon किंग की, वो भी मतलब एक तरीके से स्टिमुलेट हो रही थी और ज़्यादा एक्टिव बन रही थी। वो बोलता है अब टाइम है रुकने का। जॉनी मतलब कुछ ज़्यादा थक गया होता है और ऐसे हाँफ रहा होता है और बोलता है तुम नहीं चाहते हो मैं ऐसे प्रैक्टिस करता रहूँ, मैं अभी भी होल्ड कर सकता हूँ। वुलिन स्माइल करता है और बोलता है कि तुमने बेसिकली इस स्किल को मास्टर कर लिया है, अगर तुम फ्यूचर में इसे यूज़ करोगे तो उस अमाउंट में रखना जितना तुम कंट्रोल कर सकते हो पूरी तरीके से। तुम बेटर कर रहे हो जितना मैंने सोचा था। मैं ये सोच रहा था कि तुम होल्ड ही नहीं कर पाओगे, मतलब ज़्यादा टाइम तक नहीं कर पाओगे, पर तुमने ज़रा भी कंप्लेंट नहीं की, मतलब एक वर्ड नहीं बोला, ये तो अच्छी बात है। तुम्हें चेंज फील करना चाहिए अपने अंदर। ऐसे जो निर्वाणा थंडर है वो टेरिफाइंग डिस्ट्रक्टिव पावर है उसकी, पर साथ में जो क्रिएटिविटी है वो पावरफुल है इसकी। जब तुम इसे प्रैक्टिस करोगे तुम अब इसी के साथ अपनी बॉडी को भी फोर्ज कर रहे हो, मतलब तुम्हें पता ही है स्पोर्ट्स को फोर्ज करना वैसे अपनी बॉडी को एक तरीके से बना ही रहा है, सोल को भी बना रहे हो और ब्लड को बना रहे हो। इसीलिए तुम्हारे लिए जो निर्वाणा था, इसलिए तुम्हारे लिए जो निर्वाणा डिवाइन थंडर है वो एक अटैक पावर ही नहीं है, पर एक तरीका है cultivation का जिससे तुम अपने आप को इम्प्रूव करोगे। टांगवुलिन बोल रहा होता है कि जो तुम्हारी सिचुएशन है वो स्पेशल है, तो इसलिए मैं सोच रहा था कि किस तरह का जो मेथड है वो सबसे ज़्यादा सूटेबल होगा तुम्हें कल्टीवेट करने के लिए और जिससे तुम एक सही तरीके से ग्रो करो और जल्दी ग्रो करो। मैं फाइनली इस मेथड को सोच लिया। ओरिजिनली मैं चाहता था तुम्हारी हेल्प करना ताकि तुम निर्वाणा डिवाइन थंडर को प्रैक्टिस करो फोर्जिंग के लिए। पर मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि तुम ऑलरेडी एलिमेंटल स्टॉर्म को कर सकते हो, मतलब इस निर्वाणा डिवाइन थंडर को एलिमेंटल स्टॉर्म के थ्रू कर सकते हो। फ्यूचर में तुम्हारा जो कंट्रोल होगा इसके ऊपर वो अच्छा होगा और तुम वेपन्स के साथ भी इसे अटैच कर सकते हो। ये एक god लेवल कॉम्बैट टेक्निक है। इसके पास क्रिएट करने की और डिस्ट्रॉय करने की पावर है साथ में ही। इसके दो इवोल्यूशंस होंगे फ्यूचर में, अगर तुम कंप्लीट कर पाओगे इसे। टांगवुलिन बोल रहा होता है इसके पास पावर है क्रिएट और डिस्ट्रॉय करने की सेम ही टाइम पे। इसकी दो इवोल्यूशंस होंगी फ्यूचर में, अगर तुम इसे कंप्लीट कर पाओगे तो जो री अपीयरेंस है Dragon God की वो सपने नहीं रह जाएगा, वो असलियत बन जाएगी। जॉनी बोलता है दो एवोल्यूशन तुम्हारा कहने का क्या मतलब है? टांगवुलिन बोलता है जब तुम डार्क एलिमेंट को मास्टर करोगे दोबारा तो तुम्हें निर्वाणा डिवाइन थंडर को थोड़ा सा रिट्रेन करना पड़ेगा, मतलब दोबारा से ट्रेन करना पड़ेगा। फ्यूचर में जब तुम पीक पे पहुंच जाओगे और नाइन्थ रिंग में ब्रेक थ्रू करोगे तब सेवन बेसिक एलिमेंट्स के बेसिस पे और साथ में लाइफ और डिस्ट्रक्शन के बेसिस पे तुम Dragon God पे ब्रेक थ्रू करोगे, वो सिर्फ मतलब एक स्टेप पीछे रह जाएगा, मतलब एक स्टेप आगे। उस टाइम पे जो निर्वाणा डिवाइन थंडर है वो भी सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट चैलेंज को फेस करेगी। जब तुम ब्रेक थ्रू करोगे तुम्हारे पास सचमुच ही पावर होगी एक god किंग की। उस टाइम पे तुम्हें कोई भी हेल्प नहीं कर सकता है, तुम खुद की स्ट्रेंथ के ऊपर रिलाई कर सकते हो। टांगवुलिन बोल रहा होता है कि इस प्रैक्टिस में मैंने तुम्हें मतलब लिमिट तक पहुंचने नहीं दिया, मैं तुम्हें ये समझाना चाहता था कि मतलब जो तुम्हारा एडवेंचर है उसे तुम्हें एक लिमिट पे करना चाहिए। अगर तुम कुछ गलत करोगे तो तुम सब कुछ खो दोगे, मतलब एक तरीके से बिना लिमिट के करने दिया, मतलब कर ही रहा था ज़ुआन्यू बिना रुके ऐसा वैसा। वुलिन बोलता है इसलिए जितने ज़्यादा एडवेंचरस तुम होगे उतने ज़्यादा अच्छे तुम होगे। वुलिन बोल रहा था ये अंकल ही मैं, वुलिन उसे कर लेता है, बोलते तुम्हें जल्दी करने की कोई ज़रूरत नहीं है, इंतज़ार करो अपनी मदर के जागने का, हमारी फैमिली जल्दी रीयूनाइट हो जाएगी, फिर टाइम आएगा मैं तुम्हें वापस बुलाऊंगा, तब तक कुछ ज़्यादा लेट नहीं होगा, हम मिल लेंगे दोबारा। ऐसे जो वर्ड था फादर वो कभी बोला नहीं गया, पर लानजानी के हार्ट में उसने काफ़ी ज़्यादा टाइम ये चीज़ बोल दी थी। बस कुछ थोड़े टाइम के बाद लानजानी ने बाय बोल दी टांगवुलिन को। फिर ऐसे वो अपने फ्रेंड्स के साथ मिल गया और वॉरशिप में पैर रख दिया उसने। वो वापस टियानलोंग स्टार में जाने के लिए निकल पड़ा। एक अकेली चीज़ यही थी कि मतलब जो पूरी शिप थी वो भरी हुई थी। फिर ऐसे लंबी जर्नी के बाद जब उन्होंने बैटल शिप देखी सेवेंटी फ्लीट द्वारा, तो जो थर्टी थ्री स्काई विंग्स थे, मतलब उनकी वॉरशिप जो थी, उन्होंने अपनी जो छुपने वाला स्टेटस था उसे लिफ्ट अप कर दिया, मतलब ऐसे ही दूसरे मोड पे थे। मेन शिप में चढ़ने से पहले उन्होंने कुछ प्रिपरेशन थी वो करनी थी। एकेडमी अभी प्रिपेयर नहीं थी मिलिट्री को बताने के लिए जो उन्होंने करना था कि मतलब वही जो एक lakh year old plant type soul beast थे उनके बारे में। ये एक ऐसी चीज़ थी जो डिस्कवर नहीं हो सकती थी, इसीलिए जो ओल्ड मैन था मतलब वो शूला, उसने सारे सिचुएशन को साउल प्लांट्स को बता दिया था। वो डेस्टिनी रिंग में चले गए थे कुछ टाइम के लिए, छुप के ही एक तरीके से लेकर जा रहा था ज़ुआन्यू। ज़ुआन्यू बोलते सब कुछ तैयार है, हम तैयार हैं अब मेन शिप में चढ़ने के लिए। फिर ऐसे ज़ुआन्यू आगे चला होता है और बोलते कैप्टन हम वापस आ गए। कैप्टन बोलते हीरोज़ आगे बाकी बोलते हैं मुझे कि मैं यंग और स्ट्रॉन्ग मैन हूँ, पर तुम्हारे कंपैरिजन में मैं कुछ भी नहीं हूँ। कहाँ मेरे लिए वो टाइटल जमता है यंग और स्ट्रॉन्ग। जॉनी बोलता है कैप्टन तुम्हें ऐसा बोलने की कोई जरूरत नहीं है, तुम कैंडिडेट हो फ्यूचर वाइस फ्लीट कमांडर बनने के लिए। कैप्टन बोलता है मुझे नहीं पता ये कितना ज़्यादा लंबा चलेगा। वो हंस रहा होता है तुम जैसे जैसा कर रहे हो इस टाइम पे फेडरेशन तुम्हें स्पेशल अवार्ड देगी। हर इंसान जो है तुम्हारी टीम में वो लेवल सिक्स स्काई फाइटर जो है उसमें प्रमोट हो गया है और तुम स्पेशली लेवल एट स्काई फाइटर में प्रमोट हुए हो। जो लेवल एट स्काई फाइटर होते हैं उनके पास राइट होता है, वो dragon किंग क्लास के जो शिप्स होते हैं और जो फेडरल फ्लीट जो होती हैं उन्हें यूज़ कर सकते हैं, मतलब एक तरीके से उनसे अटैक वगैरह करवा सकते हैं। अगर तुम कुछ गलत काम ना करो, मतलब धोखा वगैरह ना दो फेडरेशन को, तो ये तुम्हारे पास एक तरीका ही है, गोल्ड मेडल है तुम्हारे पास ये, जिससे तुम मौत से बच के आ सकते हो। मतलब अगर कुछ अटैक वगैरह हो गया तो ये डायरेक्ट ही उन शिप्स को बुलवा सकता है या फिर ऐसा वैसा कुछ है। वो बोलता है अगर तुम अपने बैटल आर्मर को बनाना चाहते हो खुद के, तो जो बिल्डर्स हैं वो तुम्हारे साथ कोऑपरेट करेंगे। जो फेडरेशन है वो तुम्हारे लिए एक खास गॉड लेवल मैका को बनाएंगे। और जैसे तुम्हारा एट लेवल स्काई फाइटर का वो है, अरे इसे कट कर देना, और जैसे तुम्हारा लेवल एट स्काई फाइटर का रैंक है, तुम्हारा जो इन्फ्लुएंस है फेडरेशन में वो टॉप हंड्रेड रैंक में आ गया है। मेजर जनरल लानजान्यू, मैं फेडरेशन के बिहाफ में तुमसे पूछ रहा हूँ, अगर तुम कुछ रिक्वायरमेंट्स मांगना चाहते हो फेडरेशन से जो कि हमारी लिमिट्स के अंदर होगा, मैं प्रॉमिस करता हूँ फेडरेशन के बिहाफ में कि मैं एकदम से उन्हें पूरा कर दूंगा। लानजान्यू बोलते कैप्टन मैं कुछ रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ। पहले मैं होप करता हूँ कि जितने मेंबर्स है थर्टी थ्री स्काई विंग्स वॉरशिप के, उन्हें dragon थ्री में ट्रांसफर कर दिया जाए, मतलब शायद शिप है। मैं चाहता हूँ कि वो सभी यूनिफाइड और मेरी कमांड के अंडर हो, मतलब वो सभी बटे बटे थे तो अब एक टीम में हो जाएंगे। जॉनी मेजर बन गया गाइस। कैप्टन बोलता है कि मतलब अरे इसे कट कर देना। जॉनी फिर बोलता है कि सेकंड मैं ये होप करता हूँ एक सेपरेट एरिया हमारे लिए ओपन हो जाए, मतलब बिना मेरी परमिशन के कोई वहाँ पे एंटर नहीं करना चाहिए। और थर्ड मैं ये होप करता हूँ कि जो फेडरेशन है वो टांग साइड के साथ कोऑपरेट करे, वो प्रायोरिटी दे गॉड लेवल मैकाज को बिल्ड करने के लिए थर्टी थ्री स्काई विंग्स के लिए। मैं समझता हूँ फेडरेशन की रिक्वेस्ट को, पर जो फ्लीट है वो अगर अलो करेंगे तो हम जल्दी चले जाना चाहते हैं डैनलोंग स्टार में अभी। कैप्टन बोलता है पहले दो पॉइंट्स तो ठीक है, पर लास्ट पॉइंट के लिए मुझे रिपोर्ट करना पड़ेगा अगर तुम जाना चाहते तो। जॉनी बोलता है तुम रेस्ट कर सकते हो, जो हम रिसोर्सेज सबमिट करेंगे वो पहले से ज़्यादा होंगी। कैप्टन बोलते ठीक है, अब से मैं तुम्हारे और फेडरेशन के बीच में एक ब्रिज बन जाऊंगा, अगर तुम डेंजर में होगे मुझे बता देना, मैं पहले इंसान बनूंगा तुम्हें सपोर्ट करने के लिए। जॉनी बोलता है हाँ तुम मेरे कॉन्टैक्ट में सबसे पहले ही होगे। कैप्टन बोलता है ठीक है यही बातें थी, अब जाओ रेस्ट करो। जॉनी बोलता है ठीक है, और वो चल पड़ता है वहाँ से। वो ऐसे फोन करता है और बोलता है जीजू मैं जॉनी बोल रहा हूँ, कुछ चीज़ें जो मैं डिस्कस करना चाहता हूँ। जीजू क्या मैं तुम्हारे कमरे में हूँ, क्या ये कन्वीनियंट है, मतलब सही होगा, कुछ गलत तो नहीं होगा, मतलब तुम अलो करते हो। जीजू वेल टावल में होती है और बोलते ठीक है आ जाओ। जॉनी ऐसे पहुंच जाता है रूम के बाहर और डोर को नॉक कर रहा होता है। जीजू बोलती मैं आ रही हूँ। जीजू दरवाज़ा खोलती है और बोलती है तुम इतनी ज़्यादा जल्दी क्यों आ गए। जॉनी ऐसे ही ब्लश मार रहा होता है। वेल बुलाती है मगर जाने का नहीं, पर इसके केस में अलग हो रहा गाइस, इसे न्योता मिला था, मतलब इसने खुद दिया था वैसे। सो गाइस एपिसोड नंबर 149 इतना था। अगर आपको वीडियो पसंद तो लाइक करनी, फिर लाइक कर दो, शेयर करो साथ कमेंट करके बता अगर आपको वीडियो कैसी लगी, सब्सक्राइब करो। तब तक के लिए बाय बाय।